नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारी नई यूट्यूब वीडियो में। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि मारुति ने अपनी ग्रैंड विटारा को अनवील कर दिया है 20 जुलाई को, यानी कि कल रिवील कर दिया गया था। और बहुत सारे यूट्यूबर्स ने इस पर बहुत सारे वीडियोस भी बनाई जो कि बहुत ज़्यादा चल रही हैं, लेकिन हम सबसे स्पेशल वीडियो आपके लिए लाए हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे Maruti Suzuki Grand Vitara versus Toyota Urban Cruiser Hyryder के बीच में एक बहुत बड़ा कंपैरिजन। वैसे तो इनका प्लेटफॉर्म एक है, डिज़ाइन लैंग्वेज थोड़ा बहुत अलग है, लेकिन बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं। तो हम सिमिलैरिटी की बात भी करेंगे और डिफरेंस की बात भी करेंगे। डिफरेंस भी बहुत सारे हैं। तो शुरुआत करते हैं हमारी वीडियो की। वैसे तो दोनों गाड़ियों में डिज़ाइन लैंग्वेज सेम ही है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोनों ही गाड़ियों में आपको ऊपर की तरफ डीआरएल्स देखने को मिल जाती हैं और नीचे की तरफ आपको हेडलाइट देखने को मिल जाती हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है, ग्रैंड विटारा में आपको डुअल फंक्शनल डीआरएल्स देखने को मिल जाती है, जो कि इंडिकेटर का काम भी करती है और डीआरएल का काम भी करती है। फ्रंट लुक में आपको सबसे ज़्यादा मेन अट्रैक्शन इसकी ग्रिल दे रही होगी, जो कि पियानो ब्लैक फिनिशिंग में आपको देखने को मिल जाती है। नीचे की तरफ आपको बहुत बड़ा सा एक सिल्वर स्किट प्लेट देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं Toyota Urban Cruiser Hyryder की। यहाँ पर भी आपको ऊपर की तरफ डीआरएल और नीचे की तरफ आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाते हैं। बस फ़र्क सिर्फ इतना है, यहाँ पर आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प के सराउंडिंग में क्रोम का वर्क देखने को मिल जाएगा और ग्रैंड विटारा में आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग में आपको देखने को मिल जाता है। आगे बढ़े, Toyota Urban Cruiser Hyrider में आपको दो टाइप की ग्रिल मिल जाती है, जिसमें ऊपर की तरफ जो ग्रिल है वो बंद है, नीचे वाली ग्रिल एयर इनटेक का काम करती है। दोनों ही गाड़ियों में आपको फ्रंट कैमरा ग्रिल में देखने को मिल जाएगा और ग्रिल के नीचे आपको हाई राइडर में भी सिल्वर स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी। और क्लियर कंपैरिजन आपको साफ समझ आ रहा होगा। मुझे ग्रैंड विटारा ज़्यादा पसंद आई इन टर्म्स ऑफ लुक्स। अब ये पर्सनल मैटर है अपना अपना। तो आगे बढ़े, इसके साइड लुक्स में आपको ज़्यादा कुछ चेंज तो नहीं मिलेगा बाय अलॉय व्हील्स के। तो बात कर लेते हैं ओ आर वी एम की। ओ आर वी एम आपको बलेनो वाला ही दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाएगा। क्रोम गार्निश भी आपको दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाएगी, जिसे हम विंडो लाइन भी कहते हैं। ऊपर की तरफ आपको रूफ रेल भी देखने को मिल जाएगी पियानो ब्लैक फिनिशिंग में, लेकिन ये आपको फंक्शनल नहीं मिलेगी। और यहाँ पर आपको ऐसा कुछ डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा सिल्वर कलर में दोनों ही गाड़ियों में। यहाँ पर आपको क्लैडिंग बहुत बढ़िया मिलती है, यानी कि एकदम स्लीक सी, लेकिन जो डिफरेंस है वो है इसके अलॉय व्हील्स के डिज़ाइन में। ये है ग्रैंड विटारा के अलॉय व्हील्स का डिज़ाइन 17 इंचज़, और ये है हाई राइडर के अलॉय व्हील का डिज़ाइन। दोनों ही आपको 17 इंचज़ के साथ मिल जाते हैं। साइड लुक में आपको ऐसी कुछ लुक देखने को मिल जाएगी दोनों ही गाड़ियों की। बैक साइड की बात कर लेते हैं तो मुझे तो पर्सनली ग्रैंड विटारा ज़्यादा पसंद आ रही है। पीछे की तरफ आपको ग्रैंड विटारा में कनेक्टेड डीआरएल्स देखने को मिल जाएंगी, लाइट्स, और ऊपर की तरफ आपको शार्कफिन एंटीना। दोनों ही गाड़ियों में आपको स्पॉइलर मिल जाएगा with roof mounted high stop lamp के साथ।
शीशा साफ करने के लिए आपको वाइपर और डिफॉगर देखने को मिल जाएंगे। grand vitara की लाइट्स का डिज़ाइन जीप मेरिडियन से थोड़ा इंस्पायर रखा गया है। दोनों ही गाड़ियों में आपको पीछे की तरफ भी सिल्वर स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी। grand vitara के लुक की बात करें तो आपको ऐसी कुछ देखने को मिल जाएगी। और अगर हम बात करें अर्बन क्रूज़र की, यानी कि hyrider की, तो आपको ऐसी कुछ लुक देखने को मिल जाएगी। सिमिलैरिटी की बात कर लेते हैं तो ये वाला पार्ट आपको सिमिलर मिलेगा, जिसमें आपको इंडिकेटर एंड रिवर्स लैंप की हाउसिंग दी गई है। hyrider की बैक साइड को भी देख लेते हैं। Roof mounted high stop lamp आपको मिल जाएगा, वाइपर आपको मिल जाएगा, डिफॉगर आपको मिल जाएगा, शार्क फिन एंटीना आपको देखने को मिल जाएगा और आपको जो टेल लैम्प मिलेंगी वो आपको सी शेप में देखने को मिल जाएंगी। बूट स्पेस की बात करें, अगर आप दोनों गाड़ियों में से किसी का भी प्योर हाइब्रिड वर्जन लेंगे यानी कि फुली हाइब्रिड, तो आपको बूट स्पेस थोड़ी कम मिलेगी, लेकिन हाँ पार्शल ट्रे आपको देखने को मिल जाएगी। 17 इंचज़ का spare wheel without alloy wheel आपको देखने को मिल जाएगा दोनों ही गाड़ियों में। टूल किट भी आपको देखने को मिल जाएगी। चलो दोस्तों इसके इंटीरियर की बात कर लेते हैं। स्टीयरिंग व्हील आपको दोनों गाड़ियों का सेम मिलेगा, बस लोगों का डिफरेंस है। Leather wrapped with tilt and telescopic function के साथ आपको स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाएगा, जिस पर आपको क्रूज कंट्रोल एंड इंफोटेनमेंट के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। साइड में आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल जाएगा विद सराउंडिंग क्रोम फिनिशिंग के साथ। टॉप से नीचे वाले वेरिएंट्स में आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को ही मिलेगा, डिजिटल आपको सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। साथ में आपको 9 इंच की टच स्क्रीन देखने को मिल जाएगी, जो कि मारुति से उठाई गई है दोनों ही गाड़ियों में। आर्मरेस्ट आपको दोनों ही गाड़ियों में देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें आपको कोई पोर्ट नहीं दिया गया। कूल्ड ग्लोव बॉक्स भी आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा किसी भी गाड़ी में, लेकिन ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएगा सभी वेरिएंट्स में। Hill descent and auto start stop का बटन भी आपको देखने को मिल जाएगा। यूएसबी पोर्ट्स भी मिल जाएंगे और 12 वोल्ट का पावर सॉकेट भी आपको देखने को मिल जाएगा। जगह जगह पर आपको सॉफ्ट टच की फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी। 5 स्पीड का आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा विद पियानो ब्लैक फिनिशिंग। दोनों ही गाड़ियों में आपको फोर बाई फोर के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे विद ऑफ रोडिंग ड्राइविंग मोड्स के साथ, यानी कि स्नो मड वाले। और ऊपर की तरफ आपको वैनिटी मिरर दोनों ही गाड़ियों में दोनों ही साइड आपको देखने को मिल जाएगा विद लाइट। और यहाँ पर आपको सनग्लास होल्डर भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन जो पूरी लाइटनिंग है वो आपको हेलोजन देखने को मिल जाएगी। grand vitara की बात कर रहा हूँ, अर्बन क्रूज़र का मुझे पता नहीं। या इस बटन से आप अपनी गाड़ी की सनरूफ को खोल सकते हैं और दोनों ही गाड़ियों में आपको स्पेशल सनरूफ मिलेगी, यानी कि दोनों ही शीशे अपने आप पीछे हो जाते हैं, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इससे ये सनरूफ और भी ज़्यादा बड़ी हो जाती है। यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक I R V M देखने को मिल जाएगा। सीट्स की बात करें, सीट्स डिज़ाइन आपको grand vitara में मेहरून एंड ब्लैक के कलर ऑप्शन में देखने को मिल जाएगी और hyrider में आपको पूरी theme black and peach colour की देखने को मिल जाएगी।
दोनों ही गाड़ियों में आपको वेंटिलेटेड सीट्स के ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं। अगर हम बात करें पीछे से देखने पे तो आपको ऐसा कुछ डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा अर्बन क्रूज़र का, और ये डिज़ाइन आपको मिल जाएगा ग्रैंड विटारा का। और अगर क्लियर comparison की बात करें तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, बस जो मेन डिफरेंस मैं आपको बता देता हूँ। ग्रैंड विटारा में आपको शैम्पेन गोल्ड एडिशंस देखने को मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ियों में आपको कार कनेक्टेड टेक्नोलॉजी मिल जाएगी, यानी कि आप अपने फ़ोन से ही अपनी गाड़ी को ऑपरेट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं डोर्स की। ग्रैंड विटारा में आपको मैरून सी लेदर फिनिशिंग मिल जाएगी और अर्बन क्रूज़र में आपको वही पीच वाली फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी। बाकी डिज़ाइन पूरा सेम रखा गया है, पियानो ब्लैक फिनिशिंग का भी यूज़ किया गया है और जो ड्राइवर साइड विंडो रहने वाली है बस वही ऑटो अप एंड डाउन रहने वाली है। और इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल आपको ओ आर वी एम्स देखने को मिल जाएंगे। क्रोम का फिनिशिंग भी दी गई है और यहाँ पर आपको ग्रैंड विटारा में ऐसी कुछ सीट्स देखने को मिलने वाली है। दोनों ही गाड़ियों में आपको एच यू डी यानी कि हेड्स अप डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और फ्रंट सीट्स के वेंटिलेशन के बटन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। EV mode and drive mode भी देखने को मिल जाएगा। वायरलेस फास्ट चार्जिंग भी आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाएगी। अब इंजन की बात कर लेते हैं। दोनों ही गाड़ियों में आपको फुली हाइब्रिड इंजन देखने को मिल जाएगा, लेकिन मारुति में आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है। मारुति में आपको एक स्मार्ट हाइब्रिड नाम का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको थोड़ी कम पावर मिलेगी, थोड़ी कम एवरेज मिलेगी, लेकिन हाँ इसी में आपको फोर बाई फोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। फुली हाइब्रिड में आपको फोर बाई फोर नहीं मिलेगा, या आप हाइब्रिड ले सकते हैं या फोर बाई फोर ले सकते हैं मारुति में। लेकिन Toyota Urban Cruiser Hyryder में आपको फोर बाई फोर के साथ फुली हाइब्रिड टेक्नोलॉजी भी देखने को मिल जाएगी। हाइब्रिड वर्जन में आपको 28 की, की माइलेज देखने को मिल जाएगी। तो अब बात कर लेते हैं कौन सी गाड़ी आपके लिए एक बेटर चॉइस बन सकती है इन दोनों में से। तो अगर आपको चाहिए एक प्रीमियम क्वालिटी वाला वर्क तो आप Toyota Urban Cruiser Hyryder की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि जो सर्विस होगी वो आपको एकदम बेस्ट मिलेगी, बेस्ट ऑफ क्वालिटी। और अगर आपको और अगर आपको गाड़ी बहुत ज़्यादा चलानी होती है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा ड्राइविंग का शौक़ है, तो आप हाइब्रिड की तरफ जाइए, आपको फोर बाई फोर भी उसमें मिलेगा, यानी कि दोनों काम आप एक ही गाड़ी के साथ कर सकते हैं विद बेटर माइलेज। लेकिन अगर आपको चाहिए एक थोड़ी सस्ती गाड़ी, जैसा कि आप सब जानते हैं जो टोयोटा की गाड़ियाँ होती हैं वो बहुत ज़्यादा ओवर प्राइस होती हैं और मारुति की जो गाड़ियाँ होती हैं वो अंडर प्राइस आपको देखने को मिल जाती है। तो अगर आपको थोड़े कम प्राइस में एक बहुत ही बढ़िया लुकिंग के साथ गाड़ी चाहिए विद हाइब्रिड, तो आप मारुति की तरफ बेझिझक होकर के जा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर करना।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
है? अब अगर तुम लोग उन खूबसूरत प्राणी में से एक हो जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब करो।